Hello and welcome to your favourite channel BRAINO SOLUTION। आज हम करेंगे एक्सरसाइज 9.3 का क्वेश्चन नंबर 6। ठीक है, देखो इस फिगर में तो आपके पास एक क्वाड्रिलेटरल गिवन है ए बी सी डी, ठीक है ना। यहाँ पर ये कह रहे हैं कि एक तो ए बी सी डी के बराबर है, इक्वल है, ठीक है, और ओ बी ओ डी के इक्वल है, ठीक है। तो हमको पहला क्या प्रूफ करना है, that area of triangle D O C is equal to area of triangle A O B, ये तुम्हें प्रूफ करना है, ठीक है। तो मैं क्या करती हूँ, डी एन एक परपेंडिकुलर बनाती हूँ ए सी पे, दूसरी परपेंडिकुलर बनाती हूँ बी एम ए सी पर, ठीक है। तो आप लिखेंगे construct perpendicular D N to A C, ठीक है, and B M perpendicular to A C, ठीक है, क्लियर है। मैंने डी एन को परपेंडिकुलर बनाया ए सी पर और ऐसे ही मैंने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करा बी एम ए सी पर, ठीक है, क्लियर है। अब देखो हम लोग क्या करते हैं, in triangle D O C and triangle B O A, ये जो दो ट्राइंगल है, मैंने क्या करा, देखो एक तो ये बड़े बड़े ट्राइंगल्स है, एक ये छोटा वाला ट्राइंगल है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, छोटे वाले ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर देते हैं, ठीक है। तो हम छोटा वाला लेते हैं डी ओ एन और बी ओ एम, इन दोनों को सबसे पहले हम लोग कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करते हैं। तो अब ये देखो angle D O N is equal to angle B O M, क्यों होगा भाई ये, क्योंकि ये दोनों वर्टिकली अपोजिट एंगल है, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं, तो मैंने रीजन दे दिया, ठीक है। दूसरी बात बच्चों, यहाँ पर तुम्हारे पास ये कह रहे हैं D O equal to B O है, ये गिवन है बच्चों, ठीक है। तीसरी बात क्या है कि angle D N O is equal to angle B M O, क्यों है, क्योंकि ये 90 डिग्रीज है, ये हमने अभी ड्रॉ ही करा है 90 डिग्रीज। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं that triangle D O N is congruent to triangle B O M, बोल सकते हैं। अब जो जब दोनों ट्राइंगल्स ही कॉन्ग्रुएंट हो गए तो क्या होगा बच्चों, इनका एरिया भी इक्वल होगा। कॉन्ग्रुएंट चीज़ें, ट्राइंगल है, कोई भी कॉन्ग्रुएंट फिगर है तो ऑब्वियसली एरिया भी इक्वल होगा। तो मैं कह सकती हूँ area of D O N is equal to area of B O M, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास एरिया आ गया दोनों छोटे वाले ट्राइंगल्स का, इसको तुम मान लो इक्वेशन 1, ठीक है, क्लियर है। और ये कैसे हुआ है, बाय एंगल साइड एंगल, ये क्राइटेरिया भी लिख दो। यहाँ तक बात हो गई हमारी क्लियर, ठीक। अब आ जाओ आगे तुम, अब आते हैं हम लोग बड़े वाले ट्राइंगल पर, है ना।
अब देखो बच्चों, in triangle D C N and triangle B M A, B M A, यहाँ पर हमें क्या-क्या मिल सकता है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले तो हम देखते हैं कि यहाँ पर एंगल एन तुम्हारा एंगल एम के इक्वल है, ये दोनों 90 90 एंगल है, ठीक है, तो ये दोनों इक्वल हो गए, ठीक है, क्लियर है। अगली चीज़ हमको क्या मिल रही है, ये तुम ले लो राइट एंगल है तुम्हारा, है ना, तो हम इसे आर एच एस से प्रूफ करेंगे, ठीक। दूसरा तुम्हारे पास यहाँ पे हाइपोटेन्यूज क्या हो जाएगी, D C equal to A B, ये तुम्हारे पास गिवन है, ये इसके इक्वल है, ठीक है, ये तुम्हारा हाइपोटेन्यूज है, ठीक है, क्लियर है। अगली चीज़ क्या है आपके पास, that D N equal to B M है, ठीक है। ये कैसे आई, ये लाइन इसकी इक्वल कैसे आ जाएगी बच्चों, क्योंकि हमने ऊपर प्रूफ करा ना ये दोनों ट्राइंगल्स कॉन्ग्रेंट है, तो मैं कह सकती हूँ सी पी सी टी से ये दोनों लाइंस भी जो है वो इक्वल है, साइड दोनों इक्वल है, ठीक है। तो ये तुम्हारी साइड हो गई। तो यहाँ पे बताओ कौन सा क्राइटेरिया लग गया बच्चों, इसको बल्कि हम ऐसे कर लेते हैं रेड से, तो तुम्हें इजी रहेगा, ठीक है। अब बताओ क्राइटेरिया, बताओ कौन सा क्राइटेरिया हो गया, आर एच एस क्राइटेरिया हो गया। तो मैं कह सकती हूँ the triangle D C N is congruent to triangle B M A, ठीक है, बाय आर एच एस, ठीक। इसको तुम मान लो अपनी सेकेंड इक्वेशन। अब हम क्या करेंगे बच्चों, दोनों फर्स्ट और सेकंड को ऐड कर देंगे, ठीक है, ऐड वन एंड टू, ठीक। फर्स्ट में क्या था, छोटा वाला ट्राइंगल, तो मैं कह सकती हूँ area of triangle D N O, ठीक। यहाँ से ऐड करो ये वाला area of triangle D C N, ठीक। आर एच एस पे आओ, क्या था यहाँ पे छोटा वाला area, area of B O N, ठीक है। इसमें क्या तुम्हें ऐड करना है, ये वाला एरिया, ठीक है। बी एम ए सही से लिख लेना, मेरा सही नहीं आया है, ठीक है। अब देखो ये दोनों वो ऐड करोगे तो क्या एरिया बन जाएगा, area of triangle D O C, area D O C बन जाएगा। ऐसी राइट हैंड पे आओ, इन दोनों को ऐड करो तो क्या बन जाएगा, एरिया ऑफ ए ओ बी, ठीक है, क्लियर है। आपको यही तो प्रूफ करना था, ठीक, ये हमारा आ गया, सही है। अब आ जाओ तुम इसके सेकंड पार्ट पर, ठीक है।
यहाँ पर क्या है आपके पास, ये कह रहा है आपको प्रूव करना है D C B equal to area A C B, D C B equal to A C B, है ना। चलो तो देखो बच्चों, हमारे पास जो फर्स्ट इक्वेशन थी उससे क्या आया था, ये वाला एरिया आया था, डी ओ बी आया था। क्या आया था हमारे पास, इससे क्या आया था, area D O C equal to area A O B. ये तुमने अभी फर्स्ट में प्रूव करा है, नहीं करा है? करा है ना, है ना, प्रूव्ड अबव। अब मैं क्या करती हूँ बच्चों, इन दोनों में ही बी ओ सी ऐड कर देते हैं हम। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों में क्या ऐड करेंगे, दोनों तरफ ऐड कर दो तुम बी ओ सी। तो मैं कह सकती हूँ area of D O C plus area B O C, ठीक है, is equal to area of A O B plus area of B O C. कर सकते हो ना, एक सी चीज़ दोनों तरफ ऐड कर सकते हो। अब देखो D O C plus B O C कितना हो जाएगा तुम्हारा, ये हो जाएगा area of D C B, simple. ऐसे यहाँ पर A O B plus B O C क्या हो जाएगा, एरिया ए सी बी। कितना आसान था ये, है कि नहीं? ठीक है, यहाँ पर आप ये प्लस का साइन नहीं बनाना, लिख देना add area B O C to both the sides, ये लिखना। ठीक है, क्लियर है, हो गया ये यहाँ पे आपका कंप्लीट। अब आ जाओ तुम इसके थर्ड पार्ट पर। थर्ड में ये कह रहे हैं that proof करो that D A is parallel to, ये इसके पैरेलल है, या फिर क्या प्रूफ करो कि A B C D is a parallelogram. ठीक है, क्लियर है। अब ये देखो बच्चों, अगर हम देखते हैं that triangle D C B, D C B ये वाला triangle and triangle D C B A B C, एक ये वाला ट्राइंगल, दूसरा ये वाला ट्राइंगल, ये दोनों बच्चों they are on same base. ठीक है, दोनों की बेस क्या है, बी सी है। ठीक है, क्लियर है? नहीं रुको रुको रुको, हाँ ठीक है, सही है। ये दोनों जो हैं, दोनों ट्राइंगल की बेस क्या है, बी सी है। ठीक है, और इन दोनों का एरिया भी सेम है। हमें पता है ना कि D C B equal to A B C है, तो हम कह सकते हैं कि they are between the same parallels. कह सकते हैं कि नहीं कह सकते? तो देखो ये दोनों triangles are on the same base and are equal in area, they are equal in area.
तो therefore they lie between same parallels, ठीक है, they lie between same parallels. अब यहाँ पर पैरेलल्स क्या है, AD and CB। आगे समझ में क्लियर है? हमने थोड़ा इजी अगर मैं तुम्हें वर्ड्स में बताऊंगी तो देखो, अगर दो ट्राइंगल सेम बेस पे हो, बिटवीन the same parallels होते हैं तो दोनों के एरिया सेम होते हैं। यहाँ पर क्या है, सेम बेस पर है, एरिया सेम है, इसका मतलब ये दोनों सेम पैरेलल्स के बीच में होंगे। That means AD is parallel to BC, ठीक है। दूसरा हमारे पास क्या गिवन है बच्चों कि AB is equal to DC, ठीक है। तो देखो हमारे पास दो क्राइटेरियाज आ गए, इससे हम क्या कह सकते हैं that ABCD is a parallelogram, ठीक है। इसको बल्कि पूरा ही लिख लो, ठीक है। पैरेललोग्राम की स्पेलिंग सही नहीं है, सही कर लेना, ठीक है। क्लियर है, अच्छे से समझ में आया ये वाला क्वेश्चन तुम लोगों को। अब आ जाओ इसके क्वेश्चन नंबर सेवन पर। देखो बच्चों, अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है। ये कह रहे हैं एक ट्रायंगल है ए बी सी, ठीक। यहाँ पर एक पॉइंट है डी, एक पॉइंट है ई, तो ये तुम्हारे पास ट्रायंगल बन के आ गया डी बी सी और ई बी सी, ठीक। ये कह रहे हैं दोनों ट्रायंगल्स का जो एरिया है that is equal. अब तुमको प्रूव करना है कि डी ई बी सी के पैरेलल है। तो हमें क्या पता है बच्चों कि दो ट्रायंगल्स अगर ऑन the same base होते हैं और बिटवीन the same parallel होते हैं तो दोनों का एरिया इक्वल होता है, ये सबको पता है। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर तुम्हारे पास दो दूसरी चीज़ें गिवन है। क्या गिवन है कि ये सेम बेस पर है बी सी पर, इन दोनों का एरिया सेम है, इसका मतलब ये दोनों पैरेलल्स के बीच में होगी, ठीक है। क्लियर है? तो हम ये क्या कह देंगे, the triangle D B C and triangle E B C are on the same base B C, ठीक है। बी सी बोल दो, सी बी बोल दो, एक ही बात है, ठीक है। इसी बेस पर है दोनों and have equal areas. This implies that, इसका मतलब क्या हुआ, they are between same parallels, है ना। यहाँ पर पैरेलल्स कौन सी है बच्चों जिसके बीच में होगा ये, D E and B C, ठीक है। This implies that D E is parallel to B C.
ये क्वेश्चन बहुत ही आसान था, है ना, इसमें कोई टाइम भी नहीं लगा, बस तुम्हारे थ्योरम्स कॉन्सेप्ट पीछे के क्लियर होने चाहिए तो सब हो जाता है, ठीक है। I hope video अगर पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और एक अच्छा सा कमेंट कर देना। Thank you for watching BRAINO Solutions.